नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vijaya. आज के वीडियो में हम आपके संग शेयर करेंगे घर में पड़े हुए बेकार पुराने मटकों को किस तरीके से रीयूज़ किया जा सकता है। यहाँ पर हम आपके संग एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे आइडियाज़ शेयर करेंगे और सभी एक से एक बढ़ कर के हैं। इन आइडियाज़ में आप सभी तरीके के मटके, छोटे बड़े, सभी तरीके के यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, आपको एक हम matka garden भी दिखाएंगे। तो चूंकि हम प्लांट लवर हैं तो इसलिए सबसे पहले हम शेयर करेंगे मटके का यूज़, वो भी अपनी बगिया में। तो इसमें दोस्तों हम मटके का यूज़ एज अ प्लांटर बताने जा रहे हैं। अब आप कहोगे कि इसमें क्या नई बात है, सभी लोग बता देते हैं एज अ प्लांटर। तो इसमें खास बात दोस्तों ये है कि आप इस तरीके से इसको एज अ प्लांटर बनाना जिसमें इन मटकों की भी लाइफ बढ़ जाए और प्लांट भी अच्छा चले। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपको किस तरीके का प्लांट इसमें लगाना है। परमानेंट प्लांट लगाना है और वो प्लांट बहुत लंबे समय तक चलेगा फिर, और matka भी बहुत लंबे समय तक चलना चाहिए। तो उसके लिए आपको मटके के नीचे के साइड में, जो कि इस समय हमने ऊपर कर रखी है, उसमें थोड़ा सा बड़ा सा होल बनाना पड़ेगा। इसका जो मुंह होता है मटके का उसको यूज़ नहीं करना होगा, क्योंकि वो मुंह दोस्तों छोटा होता है। अभी तो आप उसमें प्लांट लगा लोगे, लेकिन जब प्लांट बड़ा हो जाएगा ना और कभी आपको उसकी रिपोर्टिंग करनी हुई तो समझ लीजिए matka ही तोड़ना पड़ेगा। इसलिए बेटर यही होगा कि आप पीछे की साइड से थोड़ा बड़ा होल कर लो। लेकिन एक्चुअल में आपको जितना बड़ा होल करना है शुरुआत में उतना बड़ा मत करना। यहाँ पर देखिए हमने लाइन अलग खींची है, होल अलग बन रहा है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि कई बार क्या होता है जब हम लोग होल करते रहते हैं तो हम लोग की जो छेनी हथौड़ी होती है वो थोड़ा ज़्यादा ज़ोर से लग जाती है, जिससे कि वो ज़्यादा टूट जाता है। तो फिर कुछ ज़्यादा बड़ा अगर आपका होल बन गया तो फिर, फिर वो छोटा प्लांटर बन जाएगा, मतलब उसमें मिट्टी को भरने की या प्लांट को ग्रो होने की स्पेस ज़्यादा नहीं रहेगी। इसलिए पहले थोड़ा छोटा बनाइए, धीरे धीरे उसको बड़ा कर दीजिए। और हाँ, जो किनारे हैं उसको थोड़ा सा स्मूथ कर लीजिएगा इस तरीके से, थोड़ा सा मार करके ज़रा हथौड़ी, क्योंकि क्या होता है बहुत किनारे शार्प एजेस हो जाते हैं जो कि हम लोग जब प्लांट में रखेंगे, मिट्टी भरेंगे तो हाथों में लग जाएगा। और ये जो चूरा चूरा निकला है ना, इसको फेंकिएगा नहीं, बहुत यूज़फुल है। अभी आगे भी आपको हम बताएंगे। अच्छा, कि जो भी सकुलेंट्स हैं, एडीनियम है, रोज़ है, किसी की भी मिट्टी आपको अगर वेल ड्रेन्ड भुरभुरी बनानी है ना तो उसमें ये टुकड़े मिला दीजिएगा, बहुत बढ़िया रहेगा। नीचे से जो प्लेट टाइप की निकली थी, हम सोच रहे थे उसमें भी होल कर दें, तो उसी के लिए बोरी का टुकड़ा उठाया था, लेकिन ये भी गड़बड़ हो गया। ये हथौड़ी तेज पड़ गई, जिससे कि नीचे की प्लेट के जो थे तीन टुकड़े हो गए। बहरहाल इसको भी यूज़ करा जा सकता है, वेस्ट नहीं है ये। तो कैसे कर, करेंगे ये बता रहे हैं, केवल आपको हम डिस्प्ले के रूप में दिखा रहे हैं। ये जो नीचे का देखिए ये मुंह वाला हिस्सा मटके का ना, इसमें काफ़ी बड़ा होल टाइप का है, तो इसको ऐसे ढक देंगे। लेकिन हाँ, इतनी जगह रखेंगे इसमें कि पानी निकल जाए, एक्स्ट्रा पानी। बस अभी तो आपको हम डिस्प्ले करने को दिखा रहे हैं।
अगर आप मटके में थोड़ा सा डेकोरेशन कर दो, सजा दो तो ये और खूबसूरत लगेगा। लेकिन अगर आप कहोगे कि हमें डेकोरेशन करना नहीं आता तो कुछ मत करिए, सिंपल सा पेंट कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपके मटके की लाइफ बढ़ जाएगी। नहीं तो लगातार जब आप पानी आनी डालोगे ना तो धीरे धीरे ये मटका जो है भुरभुरा चूरा चूरा होकर टूटने लग जाएगा। पेंट भी करिएगा तो ध्यान रखिएगा कि बहुत मोटी लेयर मत लगाइएगा, पानी मिक्स कर करके करिएगा, पतली लेयर करिएगा। दो लेयर भी करना चाहते हो तो एक लेयर जब अच्छे से सूख जाए तब दोबारा लेयर करिएगा। यहाँ पर पुराना जो था एक टूटा हुआ गमला भी था, इसको भी पेंट कर दे रहे हैं। अभी आगे देखिएगा कितने बढ़िया ढंग से इसको भी यूज़ करा है कि लग ही नहीं रहा है कि ये पुराना <laughs> मटके, अरे सॉरी, गमले का पीस है। यहाँ पर जो हम पेंट यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, ये बर्जर वाला पेंट है, ये रेड कलर है, बहुत बढ़िया कलर आता है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट खींच के रख सकते हैं। और आप चाहो तो एक बार वाइट कलर भी कर सकते हैं। उससे दोस्तों ये होता है कि ऊपर से जब आप रेड कलर या जो भी कलर करोगे ना, बहुत बढ़िया उभर करके आता है। लेकिन एक बार जब वाइट कलर पूरी तरीके से सूख जाए तभी करिएगा। अगर आप डायरेक्ट ऐसे ही करोगे तो उसमें ये रहता है कि फिर कलर चेंज हो जाता है। और अगर आप बिना वाइट कलर करोगे तो दो कोटिंग करने पर ही थोड़ा सा अच्छा कलर आता है। ज़्यादा आपको डेकोरेशन करने का मन है तो इस तरीके से देखिए सजा दीजिए। जो कि पुराने लस्सी वाले ग्लास आते हैं ना, उनका मैंने ये गुड्डा गुड़िया बना के लटका दिया है। सेकेंड यूज़ हम दोस्तों बताएंगे जो कि आप एज अ टेबल यूज़ कर सकते हो। इसको आपको बस मैं एक, आपको एक एग्जाम्पल के तौर में यहाँ पर शो कर रही हूँ। आप इसको डेकोरेट करके अपने कमरे की थीम के हिसाब से कलर वगैरह करिए। फिर जहाँ पर मैंने ऊपर बास्केट रखी है ना, वहाँ पर आप जो है कोई टाइल्स रख सकते हो, कोई स्टोन मार्बल पीस रख सकते हो, या लकड़ी का भी, माइका का भी पीस रख सकते हो। बहुत सुंदर दोस्तों साइड टेबल ये बन जाएगी, अच्छी लगती है। इसमें चाहो तो आप कोई डेकोरेशन पीस वगैरह भी रखिए, तो ये एज अ टेबल भी मटका बहुत अच्छे से काम करता है। थर्ड यूज़ में आप एज अ स्टैंड काम ले सकते हो, चाहे इसके ऊपर दूसरा गमला रखिए, दूसरा सामान रखिए, लेकिन जो नीचे वाला गमला रहे उसको थोड़ा सा हैवी कर दीजिएगा, भले ही उसमें आपको मिट्टी डालनी पड़े या फिर कोई पत्थर वत्थर डालना पड़े, जिससे कि ऊपर वाला गमला स्टेबल बना रहे। फोर्थ नंबर का यूज़ दोस्तों है as a compost bin use करने का। मटका कंपोस्टर पर ऑलरेडी मैंने अपने गार्डनिंग के चैनल पर वीडियो बना रखा था। मटके कंपोस्टर में ये फ़ायदा रहता है दोस्तों कि इसमें जो है ज़्यादा इसका मुंह देखिए छोटा रहता है तो चींटी पीटी मक्खियाँ नहीं लगती हैं ज़्यादा। जगह कम है, आप एक के ऊपर एक करके रख दीजिए तो जगह भी बच जाएगी। तो कंपोस्टिंग करने के लिए आप चाहो तो इसे मटके में किनारे किनारे छोटे छोटे होल बना लो कीली की हेल्प से। मैंने ऑलरेडी शेयर कर रखे हैं सभी चीज़ के वीडियोस।
लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हम, तो देख लेना। तो अगर आप कंपोस्टिंग करना चाहते हो तो आप सूखा मटेरियल, ऑर्गेनिक और किचन वेस्ट दोनों को आप लेकर के रखना। तो बराबर हिस्सा दोनों मिक्स करते रहना, सूखा कचड़ा और गीला कचड़ा, और अपने घर में, बालकनी में, टेरेस में कहीं भी एक कोने में रख देना। सूखा कचड़ा नहीं रहता है ना तो आप धूल जो कि सिंपल झाड़ू पोछे में निकलती है, झाड़ू में निकलती है, वो मिट्टी कुछ भी ले लीजिएगा, उसी को ऐसे गीले कचड़े में मिक्स करके आप रख देना। ढक ज़रूर देना, नहीं तो बारिश हो और या फिर मक्खियाँ वगैरह भिनभिनाने लगेगी। हाँ, इसमें पेंट वेंट कुछ मत करना, क्योंकि फिर इसमें जो महीन होल्स होते हैं ना वो बंद हो जाएंगे, फिर कंपोस्टिंग के प्रोसेस में प्रॉब्लम होगी। तो एक matka आपका भर जाता है तो उसको बंद करके कुछ दिन के लिए रख दीजिए, दस पंद्रह दिन में चलाते रहिएगा, आपकी कंपोस्ट दो महीना में रेडी हो जाएगी। आप जो है मटकों को का देखिए एक डेकोरेशन के रूप में भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है कुआं बना रखा है मटके से, अच्छा आइडिया है टायर्स से। और यहाँ पर जो है मटके को एज अ सीट, कुर्सी के रूप में यूज़ किया गया है, पेंट कर दिया गया है। देखिए अगर आप कहीं बैठते हो, थोड़ी देर बैठते हो तो उसके लिए कंफर्टेबल है। नेक्स्ट आइडिया सिक्स नंबर के आइडिया शायद सिक्सटी में है। तो यहाँ पर जो है मैंने एक प्लांटर बनाया है जिसका कि रूप अलग है। कैसे बनाया ये मैंने अपने क्रिएटिव गार्डन वाला चैनल जो है वहाँ पर शेयर किया था। छोटी सी क्लिपिंग इसमें आपके संग हम दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने फेविक्रिल का कलर कर दिया था और ये वाला ग्लू यूज़ किया था। ये इंस्टेंट ग्लू होता है दोस्तों, तुरंत चिपक जाता है थर्टी सेकेंड्स में। लेकिन हम कहेंगे कि अगर आपके पास ग्लू गन है तो उससे चिपकाइएगा। जब हम ये वीडियो बना रहे थे तो मेरे पास ग्लू गन नहीं थी, तो मैंने इसी को ही ले करके, मैं यहाँ लोकल मार्केट में मिल जाता है, मैंने यूज़ कर लिया था। तो ये प्लांटर ही बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसको आप जो है एज अ रूम डेकोरेशन भी यूज़ कर सकते हो। आर्टिफिशियल प्लांट्स लगा दीजिए इसमें। अगर ओरिजिनल प्लांट लगाना चाहते हो तो इसमें जो है थोड़ा सा ड्रेनेज होल वगैरह बना दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और नहीं अगर ड्रेनेज होल बनाना चाहते हो तो बहुत कम हिसाब से पानी डालना। फिर एक और डेकोरेशन का आइडिया आपके संग शेयर कर रहे हैं, गार्डन डेकोरेशन का। तो यहाँ पर आपने सॉइल मिक्स करा, इसमें जो चूरे दिखाए थे पहले ना, इस वाले मिक्स कर दोगे, बहुत बढ़िया मिट्टी बन जाएगी दोस्तों, ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा। अब ये छोटी सी matki का पीस लिया है, इसको थोड़ा सा मिट्टी के बराबर लेवल में कर दे रहे हैं, गड्ढा करके ऐसे थोड़ा सा मिट्टी जो है गमले के matki के अंदर भी डाल दे रहे हैं। अब ये है हमारे सकुलेंट सीडम, बहुत आसानी से उग जाते हैं, ज़्यादा केयर नहीं है। आप जो है mother of millions, mother of thousands, jade plant या कोई भी इजी ग्रोइंग प्लांट ले लीजिए जिसको कि ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है, बस उसको जो है लेकर के इसमें लगा दीजिए। मल्टीप्लाई जो आसानी से होते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए पूरे में मैंने लगा दिया है। इन प्लांट्स को पानी की ज़रूरत कम रहती है तो ये खूब आसानी से चलते रहते हैं और उनको केयर भी नहीं करनी, ज़्यादा खाद पानी इसमें नहीं डालनी होती है। तो यहाँ पर एक जस्ट फॉर डेकोरेशन मैंने एक रेड कलर के स्टोन्स डाल दिए हैं ये इस तरीके से। और इसको जो है बस आप कहीं पर भी अपने जो मटके की आप टेबल बनाना, उसके ऊपर इसको डेकोरेट कर दो, बहुत खूबसूरत लगता है दोस्तों। गार्डन का एक सेंटर पीस ये बन जाता है। तो ये तो एक आइडिया हो गया। अब नेक्स्ट आइडिया के लिए हम आपको एज अ स्टोरेज बता रहे हैं कि इन मटकों को आप एज अ स्टोरेज यूज़ करो। हम लोग जब गाँव में जाते थे तो अक्सर हम लोग देखते थे जो गांव के लोग हैं अपने पुराने मटकों को ऐसे ही रखे रहते हैं और उसमें अनाज जो होता है वो भर के रखते हैं। मूंग की दाल, उड़द की दाल, भुट्टे के दाने, मूंगफली और इवन कई बार तो मैंने अचार तक पड़े देखे हैं इनमें। और ढकने के लिए इस तरीके के दियाले आते हैं ना बड़े-बड़े, इस दियालों को उल्टा करके रखते हैं और फिर जो है कपड़े से मुंह बांध देते हैं। वो कहते हैं ख़राब नहीं होता, कोई कीड़ा वीड़ा नहीं पड़ता है। तो आप एज ए स्टोरेज यूज़ कर सकते हो। मैं भी इसको एज ए स्टोरेज यूज़ करती हूँ, इसी वीडियो में दिखाऊंगी। मैंने यहाँ पर एक matka गार्डन बना रही हूँ दोस्तों। ये गार्डन जो बनाना हमने मई में शुरू करा था, मई में ही काम कर रहे थे, उस समय बहुत ज़्यादा गर्मी थी और लेकिन फिर हम आउट ऑफ स्टेशन चले गए थे तो इस वीडियो को कंप्लीट नहीं कर पाए थे। तो अब जो है दोबारा मैंने इस पर काम, काम किया है। ये देखिए टूटा गमला जो था पेंट करने के बाद अब देखिए बिल्कुल एक सा कॉम्बिनेशन लग रहा है कि नहीं, बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये जो पीसेस थे उसको मैंने सावधानी से भर दिया है। तो सबसे पहले इसमें मैं नीचे आधी बनी हुई कंपोस्ट अभी डालूंगी इस, इस वाले में, क्योंकि इसमें मुझे जो है प्लांट लगाना है। क्या लगाना है अभी आगे दिखाएंगे। छोटे बड़े सभी मटके मैंने इसमें कर दिए। ये देखिए कितनी बुरी हालत है गर्मी के कारण इन सब प्लांट्स की। तो ये सब मैंने रख दिए। पुराने ये सब पेंट करे थे तो अभी मैंने इनको नहीं करा। ये देखिए आधी बनी हुई कंपोस्ट डाल दी है मैंने इसमें। और ये मेरा जो है एलोवेरा लगा है वो मैं इसमें लगा दूंगी अभी, क्योंकि एलोवेरा मुझे बहुत पसंद है तो मैं काफ़ी लगाती हूँ। बहुत यूजेस होते हैं दोस्तों एलोवेरा के। तो यहाँ पर जो था इतना मैंने बना दिया था। उस समय जो था जेडी प्लांट वगैरह लगाया था। अभी जो आए हैं तो मैंने वीडियो को कंप्लीट करा है अपने इस तरीके से। तो बाद में मैंने पोर्चुलाका लगा दिया था। और ये जो आपको पर्पल matka दिख रहा है इसको मैंने एज अ स्टोरेज यूज़ करा है। इसमें सामान रखा हुआ है मेरा, खाद आद रखी हुई है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कंपोस्ट खाद है उसमें। तो यहाँ पर जो देखिए इस तरीके से आया है। जितनी भी टिप्स मैंने दी हैं मैं आपको शेयर करी वो मैंने कहीं ना कहीं इनमें यूज़ करी है। बगल में चंपा का प्लांट लगा है, आप एज अ डेकोरेशन भी इसको यूज़ कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो एक थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।